हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा बूटस्ट्रैप कोर्स से रिलेटेड 36 tutorial है और इस कोर्स में आप बूटस्ट्रैप की इमेज और वीडियो से रिलेटेड क्लासेस सीखने वाले हैं। यहाँ पर देखिए, मान लीजिए हमारे पास एक इमेज है, जो आपको ये बॉक्स दिख रहा है, ये एक इमेज है और इसको आप रिस्पॉन्सिव बनाना चाहते हैं। तो यूजली अब हम क्या करते हैं, सीएसएस के अंदर इसकी विड्थ जो है वो 100% सेट कर देते हैं, मगर यहाँ पर बूटस्ट्रैप के अंदर इसकी इनबिल्ट क्लास है जिसको हम कहते हैं इमेज हाइफन फ्लूइड। ये क्लास लगाने से जो इमेज है वो 100% responsive हो जाती है। और इसके बाद अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसे कि इसके जितने भी कॉर्नर्स हैं वो सारे शार्प कॉर्नर्स हैं। अगर आप इसमें थोड़ी सी राउंडनेस चाहते हैं कुछ इस तरीके से, जैसे आप देख रहे हैं ये कॉर्नर जो है राउंड हो चुके हैं, तो इसके लिए भी बूटस्ट्रैप के अंदर क्लास है राउंडेड। जो ये राउंडेड क्लास है ये बूटस्ट्रैप में कहीं अलग-अलग तरीके से आती है। जैसे मान लीजिए सिर्फ आप टॉप से ही राउंडनेस चाहते हैं, या सिर्फ लेफ्ट से राउंडनेस चाहते हैं, या सिर्फ राइट से राउंडनेस चाहते हैं, तो अलग-अलग तरीके की राउंडनेस होती है। वो जितनी भी क्लासेस हैं उससे रिलेटेड वो सारी मैं आपको अभी प्रैक्टिकल में करके दिखाऊंगा। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे इमेज की स्टाइलिंग के लिए भी एक अलग से क्लास आती है। पहले मैं आपको स्टाइलिंग दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर हमने एक इमेज बनाई है और इमेज के अंदर यहाँ पर आप देख रहे हैं एक बॉर्डर आ रहा और उसके बीच में 2 पिक्सल का गैप भी है, ग्रे कलर का बॉर्डर है। अगर आप ऐसी कोई स्टाइलिंग लगाना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे पास बूटस्ट्रैप के अंदर एक इनबिल्ट क्लास है जिसका नाम है इमेज हाइफन थंबनेल। तो अगर आप इस वाली इमेज को भी, जैसे हमने ये इमेज थंबनेल लगाई है, इसको भी responsive बनाना चाहते हैं तो इसके साथ में आपको ये वाली क्लास लगानी जरूरी है, इमेज हाइफन फ्लूइड। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और मैं आपको दिखाता हूं कि ये तीनों क्लासेस को हम अलग-अलग तरीके से कैसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपनी एक फाइल बना ली है जिसका नाम मैंने रखा है images hyphen videos dot H T M L. अब इसकी हेड टैग के अंदर देखिए यहाँ पर अपने मैंने मेटा टैग इंट्रोड्यूस किया व्यू पोर्ट नाम से, और उससे नीचे यहाँ पर मैंने बूटस्ट्रैप की सीएसएस वाली फाइल को इंक्लूड किया और उससे नीचे मेरी खुद की भी फाइल है स्टाइल डॉट सी एस एस। इस फाइल के अंदर जस्ट मैंने कंटेनर को एक बॉर्डर लगा रखा है और यहाँ पे देखिए बॉडी टैग के अंदर मैंने एक डिव लिया, उस पर क्लास लगाई है बूटस्ट्रैप की कंटेनर, जिसको मैंने मार्जिन बॉटम दे रखा है, और यहाँ पे एक हेडिंग लगाई है जिसको टेक्स्ट लाइन सेंटर कर रखा है, और उससे नीचे यहाँ पर एक डिव लिया है जिसपे रो क्लास लगाई है और साथ में उसके वाई एक्सिस में पैडिंग लगा रखी है। अब इसके अंदर आकर यहाँ पर मैं एक कॉल की क्लास लगाता हूँ, मतलब कि कॉल एम डी फोर, ये देखिए, और इसके अंदर आकर मैं एक इमेज प्लेस कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं एच टी एम एल का इमेज टैग लगा लेता हूँ और यहाँ पर मैं एक इमेज लेने वाला हूँ। ये देखिए यहाँ पर मेरे पास एक इमेजेस का फोल्डर है, इसके अंदर एक इमेज पड़ी है रोड डॉट जे पी जी, तो इसी को मैं यूज़ करने वाला हूँ।
तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ पहले फोल्डर का नाम इमेजेस, फिर स्लैश रोड डॉट जेपीजी। ये देखिए, अब जो ये इमेज है ये काफ़ी बड़ी है, ये इस वाले डिव के अंदर पूरी नहीं आएगी। मैं भी आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर इनलाइन स्टाइल लगा लेता हूँ, बॉर्डर लगा देता हूँ ताकि आपको दिखे भी। यहाँ पर मैं चार पिक्सल का बॉर्डर लगा रहा हूँ सॉलिड रेड कलर का। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, आप देख रहे हैं ये इमेज काफ़ी बड़ी है और हमारा जो डिव है वो रेड कलर का यहीं ख़त्म हो चुका है। आप देख रहे हैं नीचे से भी, तो इससे बाहर चली गई क्योंकि ये इमेज जो है रिस्पॉन्सिव नहीं है। तो इसको हमने रिस्पॉन्सिव बनाना है। मैं चाहता हूँ कि ये जो इमेज है इस डिव से बाहर ना जाए, जो हमने क्लास लगाई है कॉलम डी फोर की। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि इसके लिए हमारे पास बूटस्ट्रैप के अंदर एक क्लास आई है I M G hyphen fluid. ये देखिए, यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ के रिफ्रेश। ये देखिए, आप देख रहे हैं इसकी जो विड्थ है वो ऑटोमेटिकली इस डिव के अंदर फिट हो चुकी है और इसकी हाइट भी ऑटोमेटिकली विड्थ के अकॉर्डिंग ही अपने आप चेंज हो चुकी है। तो ये हमारी बन गई responsive Image. मैं भी आपको इस पेज को responsive भी करके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे प्रेस किया F12 और मैं यहाँ पर गया, मैंने इस बटन पे क्लिक किया, हमारा responsive व्यू ओपन हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इसे आपको responsive करके दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे जैसे इस डिव की विड्थ कम हो रही है वैसे ही इस इमेज की विड्थ भी ऑटोमेटिकली कम हो रही है। ये देखिए, मैंने लास्ट जो इसमें साइज लगाया था कॉल एम डी फोर का, तो उससे नीचे वाला जो साइज होता है वो होता है स्मॉल साइज। तो जैसे ही उसके नीचे आया तो इमेज जो है पूरी विड्थ ले रही है अपनी। ये देखिए, तो एक्चुअल में जितनी डिव की विड्थ थी उतनी इमेज की विड्थ हो चुकी है। ये देखिए, मैं जिस मर्जी साइज में जा रहा हूँ इमेज जो है अपने आप responsive होती जा रही है, मतलब कि अपने आप उसकी विड्थ चेंज होती जा रही है। ये देखिए, अब इसके बाद मैं आपको इसी इमेज को लेके यहाँ पर एक बार और पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं अब आपको जो हमारे पास दूसरी क्लास है इमेज थंबनेल, मैं वो लगा के दिखाता हूँ, मतलब कि इमेज की स्टाइलिंग के लिए। तो मैंने यहाँ पर लिया इमेज हाइफन थंबनेल। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, तो यहाँ पर जो अभी मैंने रेड बॉर्डर लगाया इसको मैं हटा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर गया और ये मैं स्टाइल हटा रहा हूँ और ऊपर वाले जो डिव टैग है उस पर भी हटा रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए, आप देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर जो हमारे पास सेकंड इमेज आ रही है उसके अंदर यहाँ पर आप देखिए एक बॉर्डर आ गया, थोड़ा सा राउंडनेस है उसमें और उसके अंदर दो पिक्सल का गैप भी आ रहा है। तो इस तरह हम बूटस्ट्रैप की हेल्प से इमेज की स्टाइलिंग भी कर सकते हैं। अब मैं आपको राउंडनेस इमेज लगा के दिखाता हूँ, मतलब कि यहाँ पर जो कॉर्नर्स हैं वो राउंड कैसे होंगे। तो देखिए, उसके लिए मुझे करना क्या है, ये वाली जो क्लास है ये मैं लगे रहने देता हूँ, इसके साथ में ही मैं क्लास लगाऊंगा राउंडेड।
ये देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर आप इमेज के कॉर्नर्स देखिए ध्यान से, ये राउंडेड हो चुके हैं। ये जो राउंडनेस होती है इसको आप थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं या कम भी कर सकते हैं, तो उससे रिलेटेड भी हमारे पास यहाँ पे क्लासेस होती हैं। देखिए यहाँ पर मैं क्लास लगा रहा हूँ राउंडेड हाइफन एल जी, तो इसका मतलब है लार्ज राउंडनेस चाहिए। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, यहाँ के रिफ्रेश, तो यहाँ पे अभी आप देख रहे हैं जो राउंडनेस है उस पर कुछ खास फर्क नहीं पड़ा, बिल्कुल वैसी सेम सी लग रही है। मैं इसकी बजाय आपको दूसरा यहाँ पे क्लास लगा के दिखाता हूँ जो है राउंडेड एस एम, मतलब कि स्मॉल साइज में राउंडनेस ले आएगी। मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए माइनर सा चेंज हुआ है, बिल्कुल माइनर से ये राउंडनेस जो है वो कम हो चुकी है, बिल्कुल हल्की सी राउंडनेस आ रही है। तो यही हमारी क्लास होता है राउंडनेस का। अब यहाँ पे जो हमारे पास राउंडनेस है उसको हम बिल्कुल सर्कल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब कि बिल्कुल गोल। तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे क्लास आती है। देखिए उसके लिए मेरे को यहाँ पे लगानी है राउंडेड हाइफन सर्कल, ये हमारी क्लास का नाम है। यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए अब ये सर्कल नहीं बनी, ये ऑल बन चुकी है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जो हमारी इमेज की हाइट और विड्थ है वो इक्वल नहीं है, और बिल्कुल सर्कल बनाने के लिए जो इमेज की हाइट और विड्थ होती है उनका इक्वल होना ज़रूरी है। मतलब कि अगर हाइट जो है वो 200 पिक्सल है तो विड्थ भी 200 पिक्सल ही होनी चाहिए, नहीं तो वो ओवल शेप में बन जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। इसके साथ हमारे पास कई अलग अलग क्लासेस आती हैं, जैसे मैंने आपको बताया सिर्फ टॉप से ही राउंडनेस चाहिए, नीचे से नहीं चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्लास लगाएंगे राउंडेड हाइफन टॉप। तो ये क्लास लगाने से होगा क्या, सिर्फ टॉप से ही राउंडनेस होएगी, बॉटम से नहीं होगी। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए यहाँ पर टॉप से राउंडनेस हो गई है और नीचे से जो कॉर्नर्स हैं बिल्कुल शार्प नजर आ रहे हैं। बिल्कुल इसी तरीके से मैं टॉप की जगह अगर लिख दूंगा बॉटम, तो नीचे से जो दोनों कॉर्नर्स हैं वो राउंडेड हो जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर ऊपर से शार्प हो चुके हैं और नीचे वाले जो बॉर्डर्स हैं वो बिल्कुल राउंडेड हो चुके हैं। इसी तरह से मैं लेफ्ट से या राइट से भी कर सकता हूँ। तो लेफ्ट के लिए मैं यहाँ पे लिख दूंगा लेफ्ट। ये मैंने फाइल को रिफ्रेश किया, ये देखिए यहाँ पर लेफ्ट से राउंडनेस आ गई है, मगर जो राइट है वो शार्प हो चुके हैं कॉर्नर्स। तो इस तरह आप राइट भी यूज़ करके देख सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे एक क्लास और होती है जिसे हम कहते हैं राउंडेड पिल। पिल मतलब जैसे हमारे पास कैप्सूल का डिज़ाइन होता है, बिल्कुल वैसा ही डिज़ाइन। तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्या लिखना है, राउंडेड हाइफन पिल। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए आप देख रहे हैं अगर इस इमेज की विड्थ ज़्यादा होती तो बिल्कुल कैप्सूल की तरह दिखता।
अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे कि अभी हमने देखा कि हम इमेज की स्टाइलिंग कर सकते हैं, उसको responsive कर सकते हैं, उस पर बॉर्डर लगा सकते हैं, उसे बॉर्डर राउंडनेस दे सकते हैं। इसके साथ ही हम इमेज के साथ कोई टेक्स्ट भी लिख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अब जो ये टेक्स्ट है ये इमेज से रिलेटेड है, तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, हमें जो ये टेक्स्ट और इमेज है इन दोनों को एक डिव के अंदर ऐड करना होगा। मतलब कि जो इनका पेरेंट होगा वो एक डिव होना चाहिए। ये उसकी जगह पे एक नया टैग भी आया HTML5 के अंदर, उसका नाम है फिगर। फिगर जो बेसिकली यूज होता है वो होता है इमेजेस के लिए। मैं इस टैग से रिलेटेड भी एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको HTML के अंदर जितने नए टैग्स आए हैं उनके बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर फिगर अगर आप लगाते हैं या इसकी जगह पर डिव लगाते हैं, लेकिन उसके साथ आप बूटस्ट्रैप की क्लास यूज करेंगे जिसका नाम है फिगर, और इसके अंदर जो आप इमेज लगाने वाले हैं उस पर आप एक स्पेशल क्लास लगाएंगे फिगर हाइफन I M G, और इसको अगर आप responsive भी बनाना चाहते हैं तो वही क्लास लगाएंगे इमेज हाइफन फ्लूइड। तो ये मेन क्लास है फिगर हाइफन I M G, इसका मतलब है ये फिगर से रिलेटेड इमेज है। और इसके बाद अगर आप इमेज के साथ टेक्स्ट वगैरह भी दिखाना चाहते हैं, मतलब कि आप बताना चाहते हैं ये टेक्स्ट जो है ये इमेज को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो उसके लिए आप इस टैग को या तो स्पैन टैग के अंदर डाल सकते हैं। ये इससे रिलेटेड एक HTML5 के अंदर एक नया टैग भी आया जिसे हम कहते हैं फिग कैप्शन। आप ये वाला टैग का भी यूज कर सकते हैं। इसका मतलब होता है ये फिगर से रिलेटेड इसकी कैप्शन है। और यहाँ पे इसके साथ आपको बूटस्ट्रैप की क्लास लगानी होगी फिगर हाइफन कैप्शन। तो मेन तीन क्लासेस हैं, figure, figure I M G, figure hyphen caption. तो आइए इसका भी प्रैक्टिकल शुरू करते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर एडिटर में आया और मैं इसी डिव को डुप्लीकेट कर लेता हूँ, ये देखिए। और यहाँ पर मैं अपनी एक क्लास लगाने वाला हूँ। उससे पहले मेरे को इस पूरे इमेज टैग को एक डिव के अंदर डालना पड़ेगा। डिव की बजाय मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा फिगर टैग, ये देखिए। और इस इमेज को मैं इसी के अंदर प्लेस कर देता हूँ। इस फिगर टैग पे मेरे को अपनी बूटस्ट्रैप की क्लास लगानी है फिगर, और यहाँ पे जो हमारे पास इमेज टैग है इसके साथ जहाँ से हम यहाँ पर responsive करने की क्लास लगा रहे हैं, इसी से पहले मेरे को यहाँ पे एक दूसरी क्लास भी लगानी है फिगर हाइफन I M G, ये देखिए। और यहाँ पे अगर मेरे को इमेज के साथ टेक्स्ट दिखाना है तो उसके लिए मैं एक नया टैग यूज़ करूंगा जिसका नाम है फिग कैप्शन। यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं है कि जो आपने ये कैप्शन देनी है फिग कैप्शन के अंदर ही देनी है, यहाँ पे आप स्पैन टैग भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं कुछ टेक्स्ट ऐड कर लेता हूँ, ये देखिए सम टेक्स्ट गोज here. अब यहाँ पे जो हमारे पास ये टैग है फिग कैप्शन, इस पे मेरे को एक क्लास लगानी है बूटस्ट्रैप की फिगर हाइफन कैप्शन, ये देखिए। तो मेन पेरेंट पे हमने क्लास लगाई है फिगर, इमेज पे क्लास लगाई है फिगर हाइफन I M G, और उसके बाद जो कैप्शन है उस पे क्लास लगाई है फिगर हाइफन कैप्शन। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, आप देख रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर इमेज के साथ यहाँ पर टेक्स्ट भी दिख रहा है नीचे, और वो थोड़ा सा ग्रे हो चुका है क्योंकि बूटस्ट्रैप के अंदर उसकी स्टाइलिंग यही की हुई है। आप चेंज भी कर सकते हैं स्टाइलिंग। और अगर आप इस टेक्स्ट को राइट अलाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे क्लास है। जस्ट मेरे को यहाँ पे फिगर कैप्शन के साथ ही दूसरी क्लास लगा देनी है, टेक्स्ट राइट। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, जो टेक्स्ट है वो राइट साइड में शिफ्ट हो चुका है। तो ये थी हमारी सारी इमेजेस से रिलेटेड क्लासेस। अब इसके बाद हम देखते हैं अपनी वीडियो से रिलेटेड क्लासेस। यहाँ पे देखिए, अगर आप अपनी वेबसाइट पे कहीं पर भी कोई वीडियो लगाना चाहते हैं, बेशक वो यूट्यूब से वीडियो या किसी और वेबसाइट से वीडियो या अपनी खुद की भी आप वीडियो अपलोड करके वेबसाइट पे दिखाना चाहते हैं, तो उसके लिए मोस्टली हम HTML के अंदर हमारे पास चार तरीके के टैग्स आते हैं। एक है आई फ्रेम टैग, एक है एम्बेड टैग, एक है वीडियो और एक है ऑब्जेक्ट। मोस्टली जो डेवलपर्स हैं वो 99% आई फ्रेम या वीडियो टैग ही यूज़ करते हैं। तो मान लीजिए अगर हमने यहाँ पर ये जो वीडियो दिखानी है उसके लिए हमने यहाँ पे यूज़ किया आई फ्रेम टैग, तो इसके लिए यहाँ पर हमारे को बूटस्ट्रैप की क्लास लगानी पड़ेगी एम्बेड रिस्पॉन्सिव आइटम। ये आई फ्रेम टैग होता क्या है, इससे रिलेटेड भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है अपने HTML course में। अब जो ये हमने ये यहाँ पे आई फ्रेम लगाया और उस पर एक क्लास लगा दी, ये सीधे से वर्क नहीं करेगी। हमें जो ये आई फ्रेम है इसको एक डिव टैग के अंदर डालना पड़ेगा और उस पर भी एक स्पेशल क्लास लगानी पड़ेगी एम्बेड रिस्पॉन्सिव। मतलब कि जब भी बूटस्ट्रैप के अंदर एक वीडियो लगानी है तो उसके पेरेंट डिव पे हमें क्लास लगानी है एम्बेड रिस्पॉन्सिव और आई फ्रेम पे क्लास लगानी है एम्बेड रिस्पॉन्सिव आइटम। अब यहाँ पे बूटस्ट्रैप के अंदर हमारे को एक चीज़ और भी मिलती है, मतलब कि जो वीडियो हमारे पास यहाँ पे डिस्प्ले होने वाली है उसकी हमने विड्थ कैसे शो करनी है, विड्थ और हाइट। तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे इनबिल्ट चार तरीके की अलग अलग क्लासेस आती हैं। ये देखिए, यहाँ पे जो हमारे पास पहली क्लास है वो है embed hyphen responsive hyphen twenty one by nine, इसी तरह है sixteen by nine, fourteen by three, one by one. इनमें क्या डिफरेंस होता है ये तो मैं भी आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, मगर जो ऊपर की जो दो क्लासेस हैं, ये जो हमारे पास वीडियो दिख रही होती है उसको रेक्टेंगुलर शेप में दिखाती है, मगर जो नीचे की दो क्लासेस हैं फोर बाई थ्री या वन बाई वन, ये इसको स्क्वेयर शेप में दिखाती है किसी भी वीडियो को। तो आइए इसका भी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर एडिटर में आया और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, जैसे हमारे पास ये एक रो आ रही थी, इसके नीचे एक रो और क्रिएट कर लेता हूँ। तो इस वाली रो को तो मैं बंद करके यहाँ पर रो के अंदर मेरे को एक कॉलम डी फोर का ही कॉलम लेना है। ये देखिए, अब इसके अंदर मेरे को क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले मैं एक डिव लूंगा और उस पर क्लास लगाऊंगा एम्बेड रिस्पॉन्सिव।
ये देखिए, और इसी के अंदर मेरे को यहाँ पर आई फ्रेम टैग लेना है जिसके अंदर मेरे को अपनी वीडियो चलानी है। अब यहाँ पर सोर्स के अंदर मेरे को अपना एक सोर्स देना है, तो यहाँ पर मैं एक वीडियो का सोर्स यूट्यूब से लेकर आ जाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक नए टैब में यहाँ पर अपना yahoo baba चैनल ओपन करके रखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारे पास लेटेस्ट वीडियो आ रही है, मैं इसी का राइट क्लिक करके ऐड को बंद करके मैं नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पर शेयर की ऑप्शन आ रही है, तो मैं यहाँ पे शेयर पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे एक ऑप्शन आ रही है एम्बेड, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ देखिए यहाँ पर हमारे पास एक टैग पूरा कंप्लीट आ रहा है। या तो मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर लूँ वहाँ पे, या मैं इसमें से सिर्फ यूआरएल कॉपी कर लूँ। तो मैं इससे सिर्फ यूआरएल ही कॉपी कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को हाइट और विड्थ वगैरह नहीं चाहिए। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और मैंने इसको इसमें पेस्ट कर दिया। ये देखिए तो हमारा यहाँ पे यूआरएल आ गया वीडियो का, जहाँ से वीडियो मेरे को शो करनी है। अब यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यहाँ पर मेरे को आई फ्रेम पे बूटस्ट्रैप की क्लास लगानी है, तो वो क्लास है एम्बेड रिस्पॉन्सिव आइटम। ये देखिए तो ये दोनों क्लासेस लग चुकी हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि जोन सी भी हमने वीडियो दिखानी होती है उसका हमारे को यहाँ पे एक साइज भी बताना है, तो मेरे को पेरेंट डिप पर ही लगाना है वो क्लास। तो सबसे पहले जो मैं क्लास लगा रहा हूँ वो है embed responsive hyphen sixteen by nine. ये साइज की एक रेशो होती है, बाय लिखना है यहाँ पे, मतलब कि अगर सिक्सटीन विड्थ है तो नाइन उसकी हाइट होनी चाहिए, ये उसकी रेशो में रहेगी। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आके अपने टैग में पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं वीडियो आ चुकी है। इसको मैं चलाऊंगा तो ये बिल्कुल रन भी होगी। ये देखिए अब मैं इसी के साथ यहाँ पर अलग-अलग कॉलम्स के अंदर ये अलग-अलग साइज में आपको दे के दिखाता हूँ ताकि आपको डिफरेंस भी दिख जाए। तो जस्ट मैं करता क्या हूँ, यहाँ पे इस पूरी कॉल क्लास को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, तो यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ पर लगा देता हूँ ट्वेंटी वन बाय नाइन। ये भी हमारे पास एक साइज़ होता है। और इसी के बाद मैं इसी के नीचे एक बार और पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे चेंज कर देता हूँ फोर बाय थ्री। ये जो साइज़ होता है बिल्कुल स्केयर जैसा वीडियो को बना देगा। और बिल्कुल एग्जैक्ट अगर आपने स्केयर बनाना है तो यहाँ पर मैं एक बार और पेस्ट करके लास्ट क्लास लगा देता हूँ वन बाय वन, मतलब कि जितनी विड्थ है उतनी ही हाइट है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ आकर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए आप यहाँ पे डिफरेंस देख रहे हैं सारा। यहाँ पे ये सिक्सटीन बाई नाइन है और ये ट्वेंटी वन बाई नाइन है। आप देख रहे हैं यहाँ पर विड्थ ज़्यादा है और हाइट कम है, मगर यहाँ पर थोड़ा सा जो उसका रिस्पेक्टिव रेशो है वो काफ़ी ठीक लग रहा है। ये बेस्ट रेशो होता है सिक्सटीन बाई नाइन। आपको वेबसाइट पे बेसिकली यही यूज़ करना चाहिए, मगर अगर आप कुछ ऐसा स्केयर में दिखाना चाहते हैं तब भी दिखा सकते हैं। ये भी एक बेस्ट साइज है जिसमें है फोर बाई थ्री।
और ये बिल्कुल स्क्वायर है, यहाँ पे वन बाई वन दिख रहा है आपको, देख रहे हैं बिल्कुल स्क्वायर, मतलब कि जितनी विड्थ है उतनी ही हाइट है। यहाँ पर इसने हाइट को बढ़ाने के लिए किया क्या, जो हमारे पास बेसिक वीडियो थी उसके ऊपर और नीचे यहाँ पर स्पेस ऐड कर दी है ब्लैक कलर में, यहाँ पे भी आप देख रहे हैं। अब ये जितनी भी वीडियोस हैं ये सारी रिस्पॉन्सिवली भी वर्क करेंगी। मैं आपको रिस्पॉन्सिव करके दिखाता हूँ। मैंने प्रेस किया एफ ट्वेल्व और यहाँ पर आके स्क्रॉल करके ये देखिए मैं यहाँ पर रिस्पॉन्सिव करता हूँ। देखिए विड्थ अपने आप चेंज हो रही है, ये देखिए अपने आप यहाँ पर सारी विड्थ कॉलम्स की चेंज हो चुकी है। अब यहाँ देखिए एक के नीचे एक आ चुकी हैं सारी वीडियोस। यहाँ पर मेरे को मार्जिन बॉटम वगैरह भी देना पड़ेगा, मगर अभी मैं नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको वैसे ही छोटा करके दिखा देता हूँ। ये देखिए जितना भी मैंने छोटा किया यहाँ पर सबकी विड्थ कम हो चुकी है, जितनी भी हमारे पास यहाँ पे वीडियोस शो हो रही थी। ये देखिए यहाँ पर ये स्केयर अभी भी दिखा रहा है, ये ऊपर वाला भी आप देख सकते हैं, ये देखिए। और ये हमारे पास इमेजेस आ रही हैं, ये भी बिल्कुल रिस्पॉन्सिवली वर्क कर रही हैं क्योंकि हमने इस पर क्लास लगाई हुई है I M G hyphen fluid. ये देखिए तो यहाँ पर आपको इमेजेस लगाने कैसी है और वीडियोस कैसे लगानी है ये दोनों पता लग गई होंगी। और वीडियो को रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए जो हमारे पास यहाँ पे क्लासेस हैं जो रिस्पेक्टिवली रेशो में वर्क करती हैं वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दी हैं। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम बूटस्ट्रैप की बॉर्डर से रिलेटेड कुछ क्लासेस करने वाले हैं, जो कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस हैं जो हमने इस वीडियो में कवर नहीं की हैं, और कुछ नई क्लासेस भी हैं जो शेडो से रिलेटेड हैं, तो उस वीडियो को देखना मत भूलिए।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.